लेकिन भगवान तो चले आओ, मरना हो तो मरो, जाओ जहां रहना हो तहां रहो, मत आओ, लेकिन तरना अगर है तो आओ भाई। साफ सी बात है, ये स्थल वो है जहां पर कथा सुनकर के व्यक्ति तरता है। बोलो तरता है कि नहीं है? तरता है। मन करी विषय अनल बन जरई, होय सुखी जो यही सर परई। रामचरित मानस यही नामा, सुनत श्रवण पाए विश्राम। सुनत श्रवण पाइए विश्राम, सुनते ही विश्राम, विश्रांति की प्राप्ति होगी सुनते ही। संसार के किस पदार्थ ने आपको विश्राम दिया? मुझे तो नहीं लगता है कि संसार की किसी वस्तु ने आपको विश्राम अर्थात विश्रांति का अनुभव कराया हो। हाँ, थोड़ी देर के लिए थोड़ा सुख आराम आराम हल्का फुल्का मिल गया, बस हो गया है। मैं एक बात कहता हूं, सुन लो जरा, समझ लो। कथा बचपन से कह रहा हूं, बचपन से कथा कह रहा हूं, बहुत वर्ष हो गए कथा कहते कहते। कथा ने हमारा कंठ नहीं छीना, कंठ वही रहा मेरा, लेकिन संसार वालों ने स्वरूप छीन लिया मेरा। अगर स्वरूप ना छीना होता तो ईमानदारी से बताओ, 50 साल पहले जिन्होंने देखा होगा काले बाल थे और क्या था क्या, और अब क्या हो गया? ये सब किसने लिया? ये लिया किसने? बोलो जल्दी। हाँ, कुछ लोग कहते महाराज वो तेल आपने लगा लिया इससे सफेदी आ गई, तो हमका तेल दिया किसने? अगर तेल दुनिया ना बनाती तो तेल लगाने से ही सफेदी नहीं आती, तो ऐसे ही रहता मैं। है? कहे महाराज वो क्या है कि फलानी चीज आप खाते रहे वो नुकसान कर गई, तो हमने कहा बनाई किसने? दुनिया वालों ने। लेकिन प्यारे इस कंठ से कथा कहता रहा तो कथा ने, संसार ने मेरे शरीर की रक्षा नहीं कर पाई, लेकिन राम कथा ने मेरे कंठ की रक्षा कर ली है प्यारे। ये राम कथा का प्रत्यक्ष प्रमाण है।
घंटों कथा कह दूं मुझे कोई थकान नहीं लगती है। किसी भी प्रकार से कहीं कोई कंठ धोखा ही नहीं देता है। बोलो ये किसकी महिमा है? जल्दी बोलो, ये कथा की महिमा है। इसलिए मैं कहता हूं कि तुम तो कान से सुनो, सुनत श्रवण पाइए विश्रामा। देखने से विश्राम मिलेगा कि सुनने से? सुनने से, सुनने से विश्राम मिलेगा। रामचंद्र गुण बरन लागा, ओ सुनते ही सीता कर दुख भागा। सीता जी ने कथा सुनी और सुनते ही दुख भगा। बोलो दुख भगा कि नहीं भगा? किससे भगा दुख? बोलो कथा सुनने से भगा दुख। इसलिए कथा तो सुननी ही पड़ेगी। दुख को अगर दूर करना है तो कथा सुननी पड़ेगी। माताओं, कितना सुंदर स्थान बैठने के लिए तुम्हें तैयार किया गया, सुंदर पांडाल बनाया, बढ़िया बिछाए बहुत अच्छी की गई और हनुमान जी के चरणों में बैठने के लिए स्थान मिला, तब कथा सुनने को मिल रही। और सीता जी ने तो उस कंडीशन में कथा सुनी, उस कंडीशन में कथा सुनी कि जहां पर राक्षसियों का पहरा था। बोलो था कि नहीं था? चारों तरफ राक्षसियां। और क्या लिए थी राक्षसियां? अगरबत्ती। नहीं तो कथा हो रही भाई, अगरबत्ती से आरती तो कृपाण, तलवार, पता नहीं कौन से अस्त्र शस्त्र लिए थी। बोलो लिए थी राक्षसियां, भय दिखा रही थी। सीता जी बैठी थी, इतनी दुखी थी, इतनी दुखी थी कि आंखों के आंसू बंद ही नहीं हो रहे थे। लेकिन प्यारे, ऐसी कंडीशन में हनुमान जी पहुंचे। वो हनुमान जी ने भी बुद्धिमताम वरिष्ठ में बुद्धि से यही निर्णय लिया कि ऐसी स्थिति में अब माता जी के दुख को दूर कैसे किया जाए, क्या उपाय है। तो एक ही उपाय हनुमान जी को सूझा कि रामचंद्र गुण वरने लागा तो सुनते हैं सीता कर दुख भागा। कथा सुनानी चाहिए। एक ही विकल्प है कि कथा यदि मैं कहूंगा तभी दुख दूर होगा, बिना कथा कहे दुख दूर होने वाला नहीं है। इसलिए हनुमान जी के दरबार में प्रतिवर्ष कथा होती है। 98वां मानस सम्मेलन, रामचरित मानस सम्मेलन है।
कि तुम्हारा दुख दूर हो, सुन के दुख दूर हो। तो दुख अगर दूर करना है तो कथा सुनने के लिए आओ, और यदि विकारों को दूर करना है, विकारों को समाप्त करना है, विकार युक्त मैल को धुलना है, तो राम कथा सुनने के लिए आओ। इसलिए राम कथा 58 साल से हो रही है, ये कोई कथा ढोई नहीं जा रही है कि ढोई जा रही हो परंपरा, नहीं नहीं नहीं, ये परंपरा चलाई जा रही है, इसलिए चलाई जा रही है कि आप सबके दुख को दूर किया जाए और आपके अंतर मन की व्यथा राम कथा सुनकर के दूर हो, इसलिए ये प्रतिवर्ष कार्यक्रम किया जाता है। इधर भगवान शंकर श्रोता बन करके गए, कहां? कुंभज ऋषि के आश्रम में। और इधर वही शंकर जी 11वें रुद्र में हनुमान बनके वक्ता बन के गए लंका में कथा सुनाने के लिए। समझ रहे हैं कि नहीं समझ रहे? यहां सती को लेके गए कि इसको भी कथा सुनवा दें, लेकिन सती ने नहीं सुनी कथा। परंतु वहां भगवान शंकर स्वयं वक्ता बन के गए हैं, 11वें रुद्र में हनुमान बन के सीता को कथा सुनाने के लिए गए। समुद्र के किनारे सती को भी ले गए थे कथा सुनाने के लिए, क्योंकि कुंभज का आश्रम भारत की सीमा में इधर है समुद्र के, और लंका जहां सीता जी बैठी थी वो उस तरफ है, ठीक है ना, समुद्र के उस तरफ। मैं दक्षिण भारत में घूमा हूं, अभी पिछले साल तो मेरी रामेश्वरम में कथा हुई थी, 9 दिन की राम कथा रामेश्वरम में हुई थी मेरी। तो उस समय भी घूमने का हमें समय मिला दक्षिण के कई स्थानों को, मैंने जा जा करके देखा, वहां दर्शन किया। तो कल्पना करिए आप कि समुद्र के किनारे यहां सती भी पहुंची हैं कथा सुनने के लिए, नहीं सुनी कथा, और समुद्र के किनारे ही अशोक वाटिका है जिसमें सीता जी बैठी हैं, हनुमान जी कथा सुना रहे हैं और सीता जी सुन रही हैं। वक्ता के रूप में हनुमान जी हैं और श्रोता के रूप में श्री जानकी जी हैं। सीता जी कथा सुन रही हैं। सीता जी ने कथा सुनी तो दुख दूर हो गया। एक कंडीशन आपको और बता दें, ऐसी कथा सुनी सीता जी ने कि सीता जी बैठी बैठी विचार कर रही हैं कि मेरे पिताजी इतने अच्छे कथावाचक हैं और जनकपुर में रोज ही कथा होती है, लेकिन ऐसी कथा ना मेरे पिताजी सुना पाए, ना और महात्मा सुना पाए, ना जनकपुर में सुनने को मिली। अयोध्या में भी बड़े सुंदर कथावाचक हैं श्री वशिष्ठ जी महाराज, उनसे कथा सुनने को मिली, लेकिन इतनी अच्छी कथा अयोध्या में भी सुनने को नहीं मिली। चित्रकूट में तो 11.5 साल कथा सुनी महात्माओं के बीच में, 11.5 साल महात्माओं। तहां बैठ मुनिगण सहित, तहां बैठ मुनिगण सहित, नित सिय राम सुजान। सुनहि कथा इतिहास सब आगम निगम पुराण। 11.5 साल तक कथा सुनी मुनि महात्माओं से, कहा चित्रकूट धाम में श्री जानकी जी ने। लेकिन जानकी जी कह रही हैं ऐसी कथा चित्रकूट में भी नहीं सुनने को मिली जैसी कथा लंका में सुनने को मिल रही है। और सीता जी कहती हैं आश्चर्य तो इस बात का है कि आतंकवादियों के बीच में किस वक्ता की हिम्मत पड़ी आने की और कथा सुनाने की। बोलो भाई, जैसे मान लीजिए किसी तीर्थ में कथा हो रही है, कोई आश्चर्य नहीं है। भक्तों के गांव में कथा हो रही है, जहां भक्त रहते गांव में, वहां कथा हो रही, आश्चर्य नहीं। लेकिन पाकिस्तान के कराची में कथा हो रही है, ईमानदारी से बताओ ये आश्चर्य की बात है कि नहीं? कौन वक्ता की हिम्मत पड़ गई राक्षसों के बीच में पहुंच जाए और फिर कथा सुनाए? सीता जी कहती हैं बहुत दमदार कथावाचक है, बड़ा हिम्मती कथावाचक है कि लंका में पहली बात है कि प्रवेश कैसे हुआ इस कथावाचक का, और प्रवेश भी हो गया तो बोलने की हिम्मत कैसे पड़ गई। निश्चित रूप से ये कोई महाशक्ति है, ये निश्चित रूप से कोई महाशक्ति है, साधारण नहीं है। इसलिए लागी सुने श्रवण मन लागी, ओ आद ते सब कथा सुनाई, आद ते सब कथा सुनाई। लागी सुने श्रवण मन लाई, इसका मतलब है कि मन लगा के कथा सुनी, सुनी कि नहीं? लेकिन सती जी ने मन लगा के कथा नहीं सुनी। पहली बात तो सुनी ही नहीं, बैठी रही, बैठी तो थी भाई, शंकर जी बैठे तो बगल में सती जी बैठी, बैठी रही। चलो यही गनीमत है कि बैठी तो रही। हाँ, नहीं तो कथा सुनने में अगर मन नहीं लगता तो ये बैठती नहीं। चलो मालती, चलो कांति, चलो शांति, सबको ले जाती हैं, ले जाती कि नहीं? लेकिन ये क्या कम विशेषता है कि सती जी बैठी रही हैं, भले ही नहीं सुनी तो कम से कम सुनो नहीं तो बैठी तो रहो शांति से, इतना ही बहुत है, इतने में ही कल्याण हो जाएगा, ऐसी बात नहीं है। कल्याण तो निश्चित है, कल्याण तो है। कथा में बस तुम बैठी हो, इसमें कल्याण है। अच्छा बैठी हो लेकिन शांति से बैठी हो और अच्छी बात है।
आपस में एक दूसरे से बातचीत नहीं कर रही हो तो बहुत ही अच्छी बात है, आशीर्वाद की पात्रा हो, क्योंकि इतनी समझदारी से कथा सुनने की परंपरा मातृशक्ति में बहुत कम जगह देखने को मिलती है। चलो कम से कम इतनी सफलता तो मिल गई कि 58 साल से राम कथा हो रही है, तो यहां के श्रोताओं ने कथा कैसे सुनी जाती है ये सीख लिया है। बस इतना ही संतोष है कि किस विधा से कथा सुनना चाहिए बैठ के, ये बहुत बड़ी उपलब्धि है। नहीं तो और कहीं कहीं तो बड़ी विडंबना है। हाँ, भीड़, कई भीड़ तो बहुत थी। बोले श्रोता, अरे क्या श्रोता, यहां कैसी श्रोता और इतनी संख्या वाले श्रोता तो कहीं मिले ही नहीं, तब तो बहुत अच्छी बात है। और फिर अरे बोले 50 साल से सुन रहे कथा श्रोता, पूरी कथाएं याद हो गई। कौन वक्ता है जिसकी हिम्मत पड़े कि कथा सुना दे, ये भी कहते हैं। कौन वक्ता है कि जिसकी 50 साल से कथा सुन रहे, पूरी रामायण याद हो गई, बहुत अच्छी बात है। और उनसे पूछा जाए क्यों पूरी रामायण याद है, बोले हाँ है तो भाई जब रामायण तुमको याद है तो फिर रामायण को सुना भी सकते हो, क्यों नहीं सुना सकते हैं? कभी कभी जरूरत पड़ी बीच में वक्ताओं ने कहा पूछे तो बता दोगे, अरे बोले 50 साल से सुन रहे क्यों नहीं बताएंगे? कहे अच्छा तो ठीक है, बताना जरूर है। अब कथा शुरू हुई साहब, और जैसी कथा शुरू हुई तो कथा शुरू कहां से हुई? आपन दारुण दीनता सबे कहो सिर नाय। कथा तो शुरू बहुत अच्छी हुई, भरत चरित से हुई। आपन दारुण दीनता सबे कहो सिर नाय। अब दोहे का अंतिम चरण तो भूल ही गए। अच्छा तुम लोग 50 साल से सुन रहे कथा, अंतिम चरण क्या है दोहे का? तो वो सुनने वाले 50 साल वाले क्या कहते हैं, अंतिम चरण भूल क्यों रहे हो? तेल बोर पट बांध पुनि पावक देव लगाए, कहीं का ईंट कहीं का रोड़ा, भानुमति ने कुनवा जोड़ा। बोलो यही विडंबना है कि नहीं? लेकिन यहां 98 वर्ष में जो श्रोता बैठे हैं, एक एक चौपाई याद हो गई है और रामचरितमानस के भावों की गहराइयां समझ ली लोगों ने। ये विशेषता क्यों है? क्योंकि पहली बात तो हनुमान जी की कृपा है, और दूसरी बात यह है कि पूज्य महंत श्री विजय रामदास जी महाराज ऐसे विद्वान महापुरुष थे कि जिन्होंने प्रवचन ही नहीं संस्कार भी दिए हैं जनता को, और संस्कार प्राप्त लोग अधिकारी होते हैं कथा सुनने के। इसलिए ये अधिकारी मंच है, ये साधारण मंच नहीं है।
सती जी ने सुनी नहीं, सीता जी ने मन लगा के कथा सुनी। सती का दुख बढ़ गया और सीता जी का दुख दूर हो गया। बोलो हो गया कि नहीं? सती का दुख तभी से बढ़ना शुरू हुआ जब से कथा नहीं सुनी, लौट के आ रही है तो दुख बढ़ गया कि नहीं बढ़ गया है? और सीता जी ने कथा सुनी लंका में तो बोलो दुख दूर हुआ कि नहीं हुआ? ये कथा की विशेषता बता रहा हूं तुम्हें, वैसे नहीं कि कथा की विशेषता क्या है। कथा सुनने से क्या होता है? कथा सुनने से दुख दूर होता है, व्यथा दूर होती है। इसलिए लागी सुने श्रवण मन लाई, ओ आद हुते सब कथा सुनाई। रामचंद्र गुण वरन लागा, सुनते ही सीता कर दुख भागा। दुख गया नहीं, भाग गया, मतलब भाग गया। भागना मानी भाग के जाना है, नहीं भागना, ऐसा ही भागा दुख। कथा तो तीर्थों में होती है, लेकिन मैं एक बात कहता हूं, जहां पर सीता माता जैसी श्रोता हो और स्वयं हनुमान जी जैसा वक्ता हो, बोलो वो लंका धन्य हो गई कि नहीं हो गई? वो केवल लंका थी, लेकिन हनुमान जी ने जब कथा सुनाई और सीता जी ने कथा सुनी तो आज वो पूरे विश्व पटल में लंका लंका नहीं रही। सीता मां के प्रभाव से और हनुमान जी महाराज के प्रभाव से श्रीलंका हो गई। क्या हो गई? श्रीलंका। लंका में पहला लगता है श्री। क्यों? क्या लगता है? श्री। इसका मतलब है श्री मानी सीता जी हैं, तो वो सीता जी के नाम से हो गई लंका की नहीं हो गई? ये कथा सुनने का प्रभाव है और ये कथा की महिमा है, क्योंकि हनुमान जी भी कथा सुनाए हैं तो वक्ता के रूप में पहली बार कथा सुनाए। आप कहोगे महाराज पहली बार कैसे प्रमाण? तो पहली मुलाकात ही हुई है किष्किंधा में। बोलो हुई है पहली मुलाकात किष्किंधा में कि नहीं? जब किष्किंधा में पहली मुलाकात हुई तो हनुमान जी ने उस समय क्या कथा सुनाई?
मानस की चौपाइयां हैं, दो तीन हम प्रस्तुत कर रहे हैं, जरा सुनना। पहली बार प्रभु राम का दर्शन हुआ है किष्किंधा में हनुमान जी को। यद्यपि अन्य भेषों में कहीं हुआ हो, चित्रकूट में हुआ हो, अयोध्या में हुआ हो, क्योंकि वो तो भगवान शंकर हैं। जब जन्म हुआ तो शंकर जी औरों एक कहो निज चोरी सुन गिरजाति दृढ़मति तोरी काग भुसुन संग हम दो मनुज रूप जाने नहीं को। तो ये प्रमाण मिला है। कई अवसर तापसी का आवा चित्रकूट की घटना में वो भगवान शंकर ही थे। लोग कहते तुलसीदास जी थे, कोई कहते वाल्मीकि जी थे, अरे मैं कहता हूं भगवान शंकर थे, सीधी सी बात। लेकिन सत्य कह रहा हूं, वानर भेष में रुद्रदेह तज नेह वस बानर भय हनुमान, पहली बार दर्शन हनुमान जी को किष्किंधा में हुआ कि नहीं हुआ राम जी का? लेकिन जब मिलन हुआ तो क्या कथा सुनाई, जरा सुन लो। मानस की चौपाइयां जो प्रमाण देंगी वैसी की मैं पुष्टि करूंगा, अपने मन से नहीं। विप्ररूप धर कपितह गएऊ, माथ नाय पूछत अस भयऊ, पूछत अस भयऊ। यहां कथा हो रही है कि पूछना है भैया, परिचय लिया जा रहा है, जल्दी बोलो, परिचय लिया जा रहा है कि नहीं? पूछत अस भयऊ, विप्ररूप धरी अरे कपि तहि गयऊ, माथ नाय पूछत अस भयऊ। माथा झुकाया और पूछ रहे हैं। पूछ क्या रहे हैं? पता पूछ रहे हैं। को तुम श्यामल गौर शरीरा। ये कथा है क्या? परिचय पूछ रहे हैं। को तुम श्यामल गौर शरीरा, छत्री रूप फिरो बनवीरा। कठिन भूमि कोमल पदगामी, कवन हेतु बन बिचरहु स्वामी। मृदुल मनोहर सुंदर गाता, सहित दुसै बन आतप बाता। के तुम तीन देव मैं को, नर नारायण के तुम दो, जग कारण तारन भव भंजन धरनी भार के तुम अखिल भुवन पति लीन मनुज अवतार। अब बोलो ये कथा है कि परिचय पूछ रहे हैं? परिचय पूछ रहे हैं, अभी कथा कहाँ है? आप कहो महाराज फिर आगे और सुनाओ, कथा कहीं कही हो तो सुनते जाओ तुम, हम तो सुनाने के लिए ही आए हैं, तुम सुनने के लिए आए हो। बोलो आए हो कि नहीं? और हम सुनाएंगे ही सुनाएंगे। हाँ, हम मन से सुनाएंगे, बेमन से क्यों सुनाएं? क्या तुम लोगों ने अपहरण करवाया मेरा जो बेमन से सुनाऊं? भाई श्रद्धा पूर्वक तुमने बुलाया है और महीनों से तारीखें याद रखना, जब कोरोना काल ही शुरू नहीं हुआ था उसके पहले ही संपर्क हो गया था। श्री महंत रामभूषण दास जी ने पहले ही जो है निवेदन कर लिया था और कुछ वर्ष पहले भी चर्चाएं बनी नहीं कि महाराज को बुलाया जाए बुलाया जाए, लेकिन जब हनुमान जी की कृपा होगी तभी ना आना होगा। तो कोरोना महामारी नहीं आई थी, इसके पहले ही याद किया गया था। और इसके बाद अन्य जगह के कार्यक्रम तो कोरोना काल में लोग कहने लगे महाराज जी अब तो निश्चित नहीं है, शायद निश्चित नहीं, शायद निश्चित नहीं। लेकिन सत्य कह रहा हूं आपको, ये हनुमान जी का प्रभाव है। महंत रामभूषण दास जी ने एक ही बात कही, महाराज जी जसावली का कार्यक्रम आप कैंसिल मत करना, हनुमान जी जरूर कराएंगे, निश्चित रूप से कराएंगे। इसका मतलब है कि उन्होंने महामारी पर विश्वास नहीं किया, हनुमान जी की कृपा पर विश्वास किया। वो ये प्रत्यक्ष हो गया कि देखो कार्यक्रम हो रहा है। नहीं तो ये भी कह सकते थे कि शायद ना हो पावे, शायद नहीं तो शायद शायद क्या होता है इसमें? शायद सीधी सी बात है, होगा होगा होगा, ये कंफर्म। यानी हनुमान जी की कृपा पर भरोसा किया तो देखो हो रहा है कि नहीं हो रहा है? हो रहा है। मैं कहता हूं रामचंद्र गुण बरने लागा तो सुनते हैं सीता कर दुख भागा, और सुनते हैं भक्तों का कोरोना भागा। कोरोना भी भगा, भगा ही गया कोरोना। क्यों भैया? अरे और कहीं होगा, किसी देश में होगा, चाहे बैंकॉक में हो, चाहे ऑस्ट्रेलिया में हो, या कहां कहां इंग्लैंड में हो, थाईलैंड में हो, इटली, जावा, फ्रांस, जर्मन में हो, लेकिन भारत में मैं तो ये मानता हूं भैया, कोविड-19 की गाइडलाइन है, उसका पालन करो, ये अच्छी बात है, लेकिन अंतःकरण से हम लोगों ने स्वीकार कर लिया है कि हनुमान जी की कृपा से ये भारत से जा रहा है और हम लोगों पर इसका अवसर नहीं पड़ रहा है। कृपा किसकी है? हनुमान जी की। वैक्सीन नहीं आई, आ गई हो तो अभी बांटा नहीं गया, क्यों टीके नहीं लगाए गए उसके? अभी गई हो तो अभी दिल्ली में रखी होगी, कहां रखी है हमको पता नहीं, लेकिन होगी, बटेगी, वो टीके लगेंगे, योजना बन रही है, सरकार इसमें प्रयास कर रही है। लेकिन मैं एक बात कहता हूं कि वैक्सीन आएगी, गांव-गांव में टीके लगाए जाएंगे, कोरोना महामारी से हमें मुक्ति मिलेगी। लेकिन मैं तो एक ही बात कहता हूं, हमने हनुमान जी के चरणारविंदों का टीका अपने मस्तक पर लगा लिया है, इसलिए हम ये हनुमान जी से बड़ी वैक्सीन दुनिया में हो सकती, बोलो। कृपा रूपी वैक्सीन के सामने सारी वैक्सीनें फैल हैं, इसलिए कृपा रूपी वैक्सीन पर विश्वास किया और हनुमान जी के चरणारविंदों का सिंदूर हमने अपने माथे पर ये टीका लगा लिया है सिंदूर का, इसलिए अब हनुमान जी ही दूर करते रहेंगे इस महामारी से, कोरोना से हमें मुक्ति दिलाते रहेंगे। जसावली का कार्यक्रम देखो हनुमान जी के चरणारविंदों में हो रहा है और निश्चिंत भाव से हो रहा है कि नहीं हो रहा? सुनिए जरा, ये कथा नहीं है, ये तो पूछना है, पूछत अस भय। इसलिए जग कारण तारण भव भंजन धरनी भार, कै तुम अखिल भुवन पति लीन मनुज अवतार। आप बताएं आप कौन हैं, मैंने आपसे पूछा है। भगवान ने कहा अच्छा अच्छा पूछ रहे हो, बतावें? हाँ बताइए ना, बताइए। भगवान ने कहा कौशलेश दशरथ के जाए, हम पितु बचन मान बन आए। राम नाम लक्ष्मण दो भाई, संग नारी। अब हनुमान जी देखे तो नारी तो दिखाई नहीं दे रही, कहां गई भाई? देखना, जब जैसे मान लीजिए हम आपके यहां आवे वो आपको महाराज जी कितने लोग हैं, खड़े हों तीन और कहें हम पांच हैं, तो आप कहोगे कहां गए दो, इधर उधर करोगे क्यों भाई? मानसिकता हो जाएगी नहीं इधर उधर देखने की। अब यहां राम नाम लक्ष्मण दिखाई दे रहे हैं, दो भाई, संग नारी सुकुमार सुहाई। हनुमान जी ने कहा दिखाई तो दो ही रहे हो, लेकिन बात तीन की कर रहे हो। कहा सुनो तो, यहां हरि निश्चर देही, विप्र फिरे हम खोजत तेई। यहां हमारी पत्नी का हरण कर लिया निशाचरों ने, विप्र फिरे हम खोजत तेई। हनुमान जी बोले आगे बताओ। आपन चरित कहा हम गाई, कहो विप्र निज कथा बुझाई। हनुमान जी बोले लो थी व्यथा कह रहे कथा, लो सुनो कथा। अच्छा बोलो, पत्नी का हरण हो जाए और बाप का मरण हो जाए और कोई पूछे कि क्यों, क्या कंडीशन है, अपनी स्थिति बताओ, तो कहे कि देखो भैया हम बताएंगे तब, पहले ढोलक लाओ, मजीरा लाओ, हारमोनियम लाओ, हम तो नाच के सुनाएंगे और गा के। अच्छा एक बात बताओ, पिता का मरण हो, पत्नी का हरण हो, गा के सुनाओगे, नाच के सुनाओगे कि रो के सुनाओगे? जल्दी बोलो, रो के सुनाओगे? कंडीशन है रोने वाली। लेकिन आपन चरित कहा हम गाई, कहो विप्र निज कथा बुझाई। मैंने अपना चरित्र गा के सुना दिया, अब तुम अपनी कथा सुनाओ। कहना तो यह चाहिए था, आपन चरित कहा हम रोई, हम रो के सुना रहे हैं, बहुत बड़ी विडंबना है, लेकिन गाई। बस हनुमान जी ने सुना, उस सुनते ही एकदम साष्टांग प्रणिपात। प्रभु पहचान पर गही चरना, गही चरना। इसका मतलब है कि केवल लेटे नहीं है, गही मानी पकड़ लिया, चरण पकड़ लिया। क्यों पकड़ लिया? हनुमान जी बोले फ्री हाथ से अगर लंबी दंडवत करेंगे और आंख बंद होगी दंडवत करेंगे, तब तक ये चले ना जाए दूर, कहीं भाग ना जाए, लेकिन सीधा पैर पकड़ लो कि अब जा ही नहीं पाओ। प्रभु पहचान पर गही चरना, चरण पकड़ लिया। भगवान बोले छोड़ो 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 छोड़ो, क्या कर रहे हो, क्या कर रहे हो, क्या कर रहे हो, पंडित हो, पंडित हो, ब्राह्मण हो, चरण पकड़ रहे हो। हनुमान जी बोले ऐसा है, आप हाथ क्यों छोड़ा रहे मेरा? इसलिए कि मैं क्षत्रिय हूं, तुम ब्राह्मण हो। हनुमान जी बोले ना हम असली ब्राह्मण ना तुम असली क्षत्रिय, दोनों नकली हैं। बात तो सही है, क्यों भाई?
हनुमान जी कौन है? ब्राह्मण वेश में है तो शंकर जी जल्दी बोलो। यहां दशरथ के राजकुमार बन के आए हैं, लेकिन सही बात जग कारण तारण भव भंजन धरनी भार, कह तुम अखिल भुवनपति। अच्छा बोलो भाई, अखिल भुवनपति है कि नहीं? जगत कारण, जगत के जन्म के कारण, जग कारण मानी है जगत के जन्म के कारण, इतनी विशेषताएं। हनुमान जी ने जो भी बात कही, मैं एक बात कहता हूं, परिचय जो दोहे में दिया ये कथा ही बन गई प्यारी, इसी को कथा कहते हैं। जैसे परमात्मा का परिचय आप देने लगे और वास्तविक परिचय दें तो भले ही साधारण भाषा में दे रहे हो, लेकिन कथा हो जाएगी कि नहीं हो जाएगी? हो जाएगी कथा कि नहीं? और ये शब्द जो निकल रहे हैं वाणी से, ये कथा ही है। जग कारण तारण भव, आप जगत के जन्म के कारण हैं। तारण भव पृथ्वी का भार हटाने वाले हैं आप, हैं। जग कारण तारण भव, भव से उद्धार करने वाले, जगत के जन्म के कारण भव से तारने वाले, और भंजन धरनी भार मानी पृथ्वी का भार हटाने वाले। जग कारण तारण भव भंजन धरनी भार, कै तुम अखिल भुवन पति लीन मनुज अवतार। आप मनुष्य नहीं हैं, आपने तो मनुष्यता का चोला पहना है। बोलो क्या पहना है? मनुष्यता का चोला पहन करके आप आए हैं। आप मनुष्य नहीं हैं, आप नारायण हैं, नर नहीं हैं, आप नारायण हैं। प्रभु पहचान पर गही चरना, सो सुख उमा जाहि नहीं बरना। भगवान शंकर कहते हैं पार्वती बहुत अच्छा लग रहा, बहुत अच्छा लग रहा। पार्वती जी बोली महाराज हम भी आनंद ले रहे हैं। कहे क्यों? बोले बहुत बार प्रयास किया कि पैर पकड़ लें, लेकिन ये पकड़ने ही नहीं देते थे। अब ऐसा चांस मिल गया कि पकड़े नहीं है हमने तो जकड़ लिया, पकड़ के जकड़ लिया, अब ये हट ही नहीं सकते हैं। बड़ी कृपा हो गई। भगवान ने कहा एक बात बताओ, तुम अपना भी तो परिचय दो। कहे मेरा परिचय? परिचय वो पूछने वाला कौन? मैं अपना क्या आपको परिचय दूं? मैं परिचय नहीं दे सकता हूं, क्योंकि जीव जीव को परिचय देता है। बोलो देता है कि नहीं? परिचय जीव जीव का होता है कि नहीं? जीव जीव का परिचय होता है, लेकिन जीव यदि परमात्मा का परिचय पूछने लगे तो यह उचित नहीं है।
और परमात्मा बोले, परमात्मा भी जीव का परिचय पूछने लगे तब भी उचित नहीं। और जीव एक बार परमात्मा के बारे में नहीं समझ रहा है तो परिचय पूछ भी सकता है, लेकिन परमात्मा किसी जीव के बारे में परिचय पूछने लगे तो बोलो हास्यास्पद है कि नहीं? क्योंकि परमात्मा ये अखिल ब्रह्मांड नायक ईश्वर किसे नहीं जानता है, कहां की लोकेशन सिचुएशन नहीं जानता है, किसके कर्म सुकर्म नहीं जानता है, बोलो किसके गुण और दोष नहीं जानता है। परमात्मा जानता है कि नहीं जानता है? इसलिए कहता हूं, संसार वालों की चिंता तुम्हें सता रही है क्या? अरे भैया, फलाने मोहल्ले का देख न ले हमें, बड़ा गड़बड़ हो जाएगा अगर देख लेगा। क्यों? बोले कहीं पुलिस में शिकायत कर दी उसने, कहीं एसपी के पास जाकर के शिकायत कर दी तो क्या होगा, हमारे खिलाफ मुकदमा बनेगा, हम जेल जाएंगे। फिर बोले ऐसी जगह पर ऐसा काम करो कि कोई देख ना पावे। लेकिन उस मूर्ख को इतना ज्ञान नहीं है कि ऐसी कौन सी जगह है जहां परमात्मा नहीं है। और तू जो कार्य कर रहा है नियम के विरुद्ध, बोलो उसे परमात्मा देख रहा है कि नहीं देख रहा है? संसार की अदालत से तू बच सकता है, लेकिन परमात्मा की अदालत से तू बच पाएगा क्या? बोलो, तेरे गुण और तेरे दोष ये दोनों परमात्मा ने उसी जगह नोट कर लिए हैं जहां तू गुण और दोष की रचना कर रहा है। जहां तू गुण और दोष की रचना कर रहा है वहां लिख कौन रहा है? स्वयं परमात्मा लिख रहा है। छिपा ले तू गांव वालों से, जिला वालों से, दुनिया वालों से छिपा ले, कितना छिपाएगा, लेकिन तेरे हर गुण हर दोष, गुण और हर गुण और हर दोष, बोलो परमात्मा नोट कर रहा है कि नहीं? तेरे गुण अवगुण सारे के सारे नोट हो रहे हैं। इसलिए मैं कहता हूं संसार की अदालत से तू बच जाएगा, लेकिन परमात्मा की अदालत में तुझे सजा अवश्य मिलेगी अगर तूने अपने जीवन में दोष किए हैं, अपने जीवन में अवगुण पाले हैं, अपने जीवन में तूने पाप किए हैं, तो इसकी सजा।